नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो Qualcomm launch करने बाले अपना upcoming flagship प्रोसेसर जिसका नाम होगा Snapdragon 875 पहले ऐसा न्योस ता कि Snapdragon 865 प्लस लॉंच होगा लेकिन ए कॉर्ण भारेस के कराण overall production और research बन दे तो इसलिए Snapdragon 865 प्लस लॉंच नहीं करेगा डायरेक्ट 875 लॉंच करेगा तो इस वीडियो में आपको यह जो Qualcomm Snapdragon 875 इसके बार में full leaked information इसमें क्याका specification होगा Snapdragon 865 से कितना ज्यादा update होगा इसके बार में full details जूँँगा तो चलिए शुरू करते अचके वीडियो बिनोखरी वक्त कबाए और ए वीडियो शुरू करने से पहले आगर आप ग्याजरोल चर्प पे नहीं है और एसे वीडियो आकी भी देखना चाहते तो ग्याजरोल चर्प को साबसेट करना बिलकुली माद भुलिएगा तो स्नाप ज्याकोन 865 लांच होगा तर 2020 क्वाटर 1 पे लेकि स्नाप ज्याकोन 875 लांच होगा 2020 क्वाटर 3 पे और ए जो क्वाटर 3 माद भे आगोस्ट मायने पे लांच होगा अगर इस प्रोशेटर के सबसे मेन इंप्रूब्मेंट की बाग करे तो इसका CPU अर्किटेक्चर स्नाप ज्याकोन 865 ता 7 नानोमीटर अर्किटेक्चर पर लेकिस स्नाप ज्याकोन 875 होगा 5 नानोमीटर अर्किटेक्चर पर और जो दूसरा सबसे ज्यादा इंप्रूब्मे कोर है जिसका स्पीड है 1.8 GHz लेकि स्नाप द्यागर 875 में बिल्कुल नया जनेरेशन कोर होगा लिक्ट इंफर्मेशन से ए पता चला है कि इसका एक हाई परफ्रमेंस कोर होगा कोटेक्स X1 कोर वैसे ही जो कोटेक्स X1 ए अभी भी लॉंच होए दरसले ARM कंपणी ने रिसेली तीन कोर लॉंच किया है एक कोटेक्स A78 कोर दूसरा बहुत हाई परफ्रमेंस कोटेक्स X1 कोर और तीसरा माली 10dg 78 GPU तो एतीनो मेंसे जो एकदम हाई परफ्रमेंस कोर टेक्स X1 कोर वह और प्राइसर में उसका लेगा द्सक्रका स्वीकॉं औरस पीड होगा तीन गिजारत से ज्धार ।ीन परफ्रमेंस कोटेक्स A78 core इसके speed के बारे में कोई information नहीं और चार लोपार प्रमेंस Kotex A55 core मतलब कह सकते कि core configuration इस बार Snapdragon 875 का बहुत ही ज्यादा होने बाला है और Snapdragon 865 में जो core configuration का नाम वो था Cryo 585 और Snapdragon 875 में जो core configuration उसका नाम होगा Cryo 685 दोनों ही processor में quad channel LPDDR5 RAM होगा अब दोनों में जो RAM का speed बहुगा 2750 MHz अगर दोनों processor के memory support की बात करें तो दोनों में latest UFS 3.1 तक का support होगा और अगर दोनों processor के network support की बात करें तो दोनों ही 5G चीप है लेकिन Snapdragon 865 के लिए जो 5G modem यूश किया जाता है image sensing processor तो Snapdragon 865 में ता spectra 480, Snapdragon 875 में होगा spectra 580 और अगर इसके video capture की बात करें तो Snapdragon 865 में हम natively 4K quality में video capture मन्दब video record कर सकतें लेकि Snapdragon 875 में हमें Samsung के processor के जैसा exactly 8K quality में हम video phone के camera से record कर सकतें और अगर इसका graphics card जो कि इसका main चीज़ है इसके बात करें तो Snapdragon 865 में ता Adreno 650 और Snapdragon 875 में होगा Adreno 660 और अगर अन्टुटू स्कोर की बात करें तो यहां पर इसके बार में कोई information नहीं लेकिन हम थोड़ा से यहां गेस कर सकते Snapdragon 865 का Antutu स्कोर ता 6,33,000 और Snapdragon 855 प्लस का जो आंटुटू स्कोर बोए 5,70,000 मदब लगबग 1,00,000 आंटुटू स्कोर का increase और अगर हम Snapdragon 855 की बात करें तो उसका Antutu स्कोर था लगबग 4,000,000 के आसपास तो हम देख सकते कि Snapdragon के हर एक generation में 1,00,000 का Antutu gap होता है तो अब्यसलि हम ऐसा जरूर उम्मीद कर सकते कि यह जो Snapdragon 875 बाएगा इसका Antutu स्कोर मिनिमाम 7,00,000 से ज्यादा तो जरूर होगा और मुझे सम्मीद कि इसका स्कोर 7,20,30 ऐसा कुछ होगा तो आप बाड़ी इस वीडियो के हमने फूरे वीडियो में देख लिया इस बार Qualcomm का प्रोसेशर लॉंच होने बाला है इसका सबसे ज्यादा इंप्रूर्मेंट होगा इसका कोर कॉन्विगूरेशन और इसका CPO मैनुफेक्ट्रिंग प्रोसेशर जो कि मेरे खाल से इस प्रोसेशर को दुनिया का सबसे पार ब內ल से टूने सुटिए को डेख भी घंपन पॉस्ति बेख वी तूने आका से बेक्त्ति से तूने आंफे मेगा यहां हम कि यू।